मार्केट किसी पॉइंट पे ओपन हो रहा है इतनी बड़ी सेलिंग के बाद इस टाइब का पैटन बने के बाद भी मार्केट यहां पे ओपन हो रहा है तो मार्केट में यहां से सेलिंग नहीं आएगी यहां से एक बाइंग आएगी फिर वैसा आपको एक बड़े चार्ड प करता है मार्केट के लिए देखते हैं क्या करता है मार्केट है कि मार्केट यहां से बाइंग देगा यहां से सेलिंग नहीं देगा ठीक है वन आउर के चार्ड पे बैंक निप्टे पे यहां पे हमें एक सपोर्ट दिख रहा है ठीक है मार्केट ने यहां पे दो तिन बात सपोर्ट लिया है और दिखिए अब इस पे भी मार्केट टच कर रहा है तो मार्केट के लिए ये तीनों पॉइंट कमबाइन हो चुके है ठीक है इस जोन का एक सेंटर पॉइंट है उपर से इसने एक पहला लो बनाया था फिर आज एक लो बनाया है और ये नीचे से एक ट्रेंड लाइन हमें दिख रही है ठीक है ये तीनों पॉइंट यहाँ पे कमबाइन हो चुके है तो इन तीनों पॉइंट को दिखती हुए हमें एक डबली पैटन फार्म होता हुआ दिख रहा है कुछ इस टाइब का डबली पैटन हमें यहाँ पे फार्म होता हुआ दिखा है ठीक है अब देखते हैं मार्केट में क्या होता है ये जो मुह आया है ये मुह हमें थोड़ा सा कन्फूज कर रहा है कि मार्केट में आप पर साइड का मुवमेंट आएगा या नहीं आएगा ठीक है तो इसका भी हम एनलिसिस करेंगे मार्केट इस ट्रेंड लैन को अगर ब्रेक कर देता है ये रेट ट्रेंड लैन को और नीचे आता है इसको ब्रेक करने के बाद हम completely कल पूट बनाएंगे ठीक है आज हम पूट के लिए इंट्रेस्टेड नहीं थे लेकिन मार्केट में एक बार ये मुवमेंट हमें दिखा है ठीक है ये थोड़ा सा कट लग रहा है मार्केट में अगर ऊपर जाना था मार्केट को तो थोड़ा सहीं यहां से बेंड होके ऊपर जाना चाहिए था मार्केट आज बहुत ही जादा नीचे आके ऊपर जाके close हुगा है लेकिन ये closing अच्छी नहीं है दिखरी है चार्ड पे ठीक है अगर मार्केट इसको break कर देता है इस support को तो market में हमें क्या मिलेगा 42-730 का हमें एक support मिल सकता है 15 मिनिट की चाड़ पे हमें ये 2 point connect होते हुए दिख रहे है ठीक है, market अगर flat open होता है उपर की side निकलता है अगर हमें यहां पे मिल जाया market तो हम अपना position बुक करेंगे call की side किसे ने लिया होगा तो और wait करेंगे कि यहां पे market क्या करता है अगर market यहां पे नीचे की side कुछ price action create करता है तो ठीक है, हम कल यहां तक का target लेंगे ओके, यहां पे put में बैटेंगे अगर कल हमें बहुत ही ज़्यादा gap up मिलता है समझ लोई, इस line से नीचे कहीं यहां पे तो हम definitely इस line पे जाते ही हमें एक put का try करेंगे क्यों करेंगे, क्योंकि यहां पे market में एक rejection में अला था इसको break करते हुए market में यहां पे हमें support मिला है, ठीक है फिर market ने इसको break करके नीचे यहां पे तोड़ा है तो यहां पे market में support zone है तो हम कल discussion कैसे किये थे उसी सबसे 900 और 800 के बीच में यह level आता है तो इस पे हमें resistance completely मिलेगा और हम यहां पे put का try करेंगे market अगर gap down open होता हुआ हमें दिखता है नीचे की तरफ तो हमें wait करना है कि यहां पे market क्या कर रहा है नीचे से एक बड़ी candle खड़ी कर दे green तो हम उपर इसको high break होते ही हम यहां पे एक C बनाएंगे जाते जाते चैनल को subscribe करिए friends चलते थैंक्यू